संतुष्ट जीवन। एक गांव में एक व्यक्ति था जिसका एक छोटा सा घर था और वो बस आज में ही जीने जितना कमाता था। उसे कल का कोई भय नहीं था। उसकी ईश्वर में अपार भक्ति थी और उसका मानना था कि ईश्वर जो करता है भले के लिए करता है। उसके चेहरे पर ये शांति का भाव देखकर कई लोगों को उस पर क्रोध आता था। सच तो ये था कि लोग उससे जलते थे और आज के समय में कोई किसी को देखकर जलता है, पर वह व्यक्ति सभी को सिखाता कि ईश्वर में विश्वास रखे, वो जो करता है अच्छे के लिए करता है। एक दिन गांव में एक बच्चे की उंगली दरवाजे में फंस गई और कट गई। वो बहुत रोया और पास के दवाखाने में ले जाकर उसकी मरहम पट्टी की गई, लेकिन उसकी आधी उंगली को नहीं जोड़ा जा सका। उसकी माँ बहुत रो रही थी, उसके पिता भी बहुत दुखी थे। तभी वो संतुष्ट व्यक्ति वहाँ से गुजर कर उसने पूरी बात सुनकर बच्चे को उसके माता पिता को समझाया और कहा, भगवान में विश्वास रखे, वो जो करता है अच्छे के लिए करता है। ये सुनकर बच्चे के माँ बाप और लोगों को गुस्सा आ गया। हमारे बच्चे की उंगली कट गई और इसमें तुम्हें और तुम्हारे भगवान को क्या अच्छा दिख रहा है। वो व्यक्ति मुस्कुराता हुआ बोला, देखो सही वक्त तुम्हें सब बताएगा और वहाँ से चला जाता है। छः महीने बाद गांव में कुछ अंधविश्वासी जंगली लोगों की टोली के कारण भय उत्पन्न हो गया। वे लोग हर एक गांव से एक बच्चे को ले जाते और उसकी बलि देते। उसका मानना था कि इससे खुशहाली आती है। अब इस गांव की बारी थी। वे लोग उसी बच्चे को उठाकर बलि देने के लिए ले गए। उसकी छोटी उंगली कट हो गई थी। उसके माँ बाप रो रो कर बुरा हाल था, पर उन लोगों ने एक न सुनी। उनके अनुसार जिनकी बलि दी जाती है शहीद माना जाता है। जब उस बच्चे को बलि के लिए तैयार किया गया तब उस टोली के मुखिया ने देखा कि बच्चे की एक उंगली कट गई है। इस तरह से उन लोगों ने इस बच्चे को छोड़ दिया और वहाँ से चले गए, क्योंकि उन्हें एक ही गांव में एक ही बच्चा लेना था। बच्चा सही सलामत घर पहुंचा गया। सभी की खुशी का ठिकाना न था। तभी वो संतुष्ट व्यक्ति आया और बच्चे के माँ बाप ने उसको हाथ जोड़कर कर रहा कहा, भाई तुम सही थे, ईश्वर जो करता है अच्छे के लिए करता है। ठीक ऐसा नहीं कि अंधविश्वास ही बने और भगवान पर सब कुछ जोड़कर रहम करे और उसके विश्वास करे। लेकिन अगर कोई दुर्घटना घटी है तो उसे लेकर न बैठे, आगे की ओर देखे, क्योंकि जीवन में जो होता है उसका कोई ना कोई अर्थ ज़रूर होता है। तो आज की कहानी बस इतनी ही। हमारी कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर अवश्य करें और इसी तरह हमारे साथ बने रहे।